आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर, और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों आज की जो स्टोरी है ये एक शॉर्ट Moral story है, सुनकर बहुत मज़ा आएगा। उसके अलावा इस स्टोरी में आपको कुछ नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे, उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा, और जो इसका grammar का पार्ट है उसे हमेशा की तरह बिल्कुल ही डिटेल में कवर करेंगे, तो एक एक स्ट्रक्चर को आप बहुत आसानी से सीख पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले कहानी का टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है the intelligent lark. क्या मतलब हुआ दोस्तों? इंटेलिजेंट एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है बुद्धिमान, और लार्क एक छोटा पक्षी होता है जो चिड़िया के साइज़ का होता है, और इस पक्षी को भरत पक्षी भी कहा जाता है, और ये एक छोटा पक्षी होता है, तो इसे हम लार्क भी पढ़ सकते हैं। तो क्या मतलब हुआ? बुद्धिमान लार्क। तो दोस्तों ये आज की इस कहानी का टाइटल है, शीर्षक है, और अब मैं इसे पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें। यदि आपको कोई नया वर्ड या फिर grammar का नया स्ट्रक्चर मिले तो आप उसको नोट भी ज़रूर करें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। Once a lark made her nest in a corn field. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो हमारा वाक्य है ये पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव सेंटेंस है, और जब हम पास्ट इंडेफिनिट में कोई भी अफर्मेटिव का वाक्य बनाते हैं तो वहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। और ये जो मेड है ये मेक की सेकंड फॉर्म है। मेक का मतलब होता है बनाना, और ये सेकंड फॉर्म है मेड। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? वंस एक बार, आ लार्क मतलब एक लार्क ने, मेड बनाया, हर नेस्ट अपना घोंसला, इन आ कॉर्न फील्ड। कॉर्न का मतलब मक्का, कॉर्न फील्ड मतलब मक्के के खेत में। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? Once a lark made her nest in a corn field मतलब एक बार एक लार्क पक्षी ने अपना घोंसला बनाया एक मक्के के खेत में। चलिए आगे देखिए। Soon she laid eggs in it. दोस्तों ये भी हमारा पास्ट इंडेफिनिट का ही अफर्मेटिव वाक्य है। एल ए वाई, ले का मतलब होता है अंडे देना, और ये उसकी सेकंड फॉर्म है एल ए I D, तो आप इसको भी नोट कर सकते हैं। और जो इसकी फर्स्ट फॉर्म है एल ए वाई, आप उसे भी नोट कर सकते हैं। तो ले मतलब अंडे देना और ये सेकंड फॉर्म है। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? सून मतलब कि जल्दी ही, she laid eggs उसने अंडे दिए, इन it उसमें। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? Soon she laid eggs in it मतलब जल्दी ही उसने उसमें अंडे दिए। और दोस्तों ये जो इट है यहाँ पर वो नेस्ट के लिए प्रयोग किया गया। नेस्ट का मतलब होता है घोंसला।
After a few days, few का मतलब होता है थोड़े या फिर कुछ। After a few days, after a few days मतलब कुछ दिनों के बाद, या कह सकते हैं थोड़े दिन के बाद। Small babies hatched out of them, क्या मतलब हुआ दोस्तों? हैच आउट का मतलब होता है जो अंडे से फूटकर जो उसमें से जो नन्हा <clears throat> पक्षी बाहर आता है उस प्रक्रिया को हैच आउट कहा जाता है। तो इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ? Small babies hatched out of them, मतलब जो छोटे बेबीज़ थे, जो बच्चे थे उनके, वो उसमें से बाहर आ गए। One day the baby larks overheard the farmer say, क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये भी हमारा पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है और ये जो वर्ड है आप देख रहे हैं, ये ओवर here की सेकंड फॉर्म है। सबसे पहले आप इसकी मीनिंग को नोट कर लीजिए। ओवर here का मतलब होता है किसी की बात को छुप कर सुनना, और ये सेकंड फॉर्म है ओवर हर्ड। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? वन डे मतलब कि एक दिन। The baby larks, baby larks का मतलब हुआ जो उस लार्क्स पक्षी, लार्क्स पक्षी के जो बच्चे थे उसे बेबी लार्क्स कहा जाता है। ओवर हर्ड मतलब उन्होंने छुप कर सुन लिया। द फार्मर से मतलब कि फार्मर के कहने को या फार्मर की बात को। क्या थी वो बात? I will call my neighbours to reap this field. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो हमारा वाक्य है ये फ्यूचर इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है, और जब आप फ्यूचर इंडेफिनिट में कोई भी ऐसा वाक्य बनाते हैं जो कि अफर्मेटिव हो, तो इस तरह का जो वाक्य है सबसे पहले आपको ये चीज़ याद रखनी है कि उसकी वाक्य के टेल पर गागेगी जैसे शब्द होते हैं, और जब आप ऐसा कोई भी वाक्य बनाते हैं जो कि फ्यूचर इंडेफिनिट में हो तो वहाँ पर विल का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग ऑफ के रूप में, और साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो कॉल का मतलब होता है बुलाना। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? I will call my neighbours मतलब मैं अपने पड़ोसियों को बुलाऊंगा, टू रीप दिस फील्ड, इस खेत को काटने के लिए। रीप का मतलब काटना। तो दोस्तों इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ कि एक दिन जो बेबी लार्क्स थे, मतलब जो लार्क्स के जो बच्चे थे, उन्होंने छुपकर फार्मर की बात को सुन लिया और उसने क्या कहा? I will call my neighbours to reap this field, मतलब मैं अपने पड़ोसियों को इस खेत को काटने के लिए बुलाऊंगा। चलिए आगे देखिए। The baby larks got alarmed to hear this, क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो वर्ड है आप सबसे पहले इस वर्ड को नोट कर लीजिए। अलार्म्ड एक एडजेक्टिव है। अलार्म्ड का मतलब होता है किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाना, घबरा जाना, और ये एडजेक्टिव है। और आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जब आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाना बनाना चाहते हैं जहाँ पर आप एडजेक्टिव को वर्ब के रूप में प्रयोग करना चाहते हैं तो आपको वहाँ पर एक सपोर्टिंग वर्ब का प्रयोग करना होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि गॉट का प्रयोग किया गया है, तो ये जो एडजेक्टिव है इसको वर्ब बनाने के लिए एक सपोर्टिंग वर्ब का प्रयोग किया गया है, और ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है।
इस वजह से यहाँ पर गेट की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? The baby larks got alarmed to hear this, to hear this मतलब जो बेबी लार्क्स थे, मतलब जो, uh, जो लार्क्स के, के जो बच्चे थे वो घबरा गए। टू हियर दिस, इस चीज़ को सुनकर, इस बात को सुनकर वो घबरा गए। And told their mother, their मतलब उनकी अपनी, और उन्होंने अपनी माँ को बताया अबाउट इट, इस बारे में। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि जो बेबी लार्क्स थे, मतलब जो लार्क्स के जो बच्चे थे, वो इस बात को सुनकर घबरा गए और उन्होंने अपनी माँ को इस बारे में बताया। क्या, चलिए आगे देखिए। Don't worry said the mother. Don't का मतलब यहाँ डोंट लिखा है, आप इसे डोंट पढ़ सकते हैं और डू नॉट भी पढ़ सकते हैं। और वरी का मतलब होता है चिंतित होना, चिंता करना। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? Don't worry said the mother, मतलब चिंता मत करो, माँ ने कहा। चलिए आगे देखिए। सम डेज लेटर मतलब कि कुछ दिनों के बाद, द फार्मर केम अगेन, और ये भी पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है। द फार्मर केम अगेन, और ये कम की सेकंड फॉर्म है, मतलब जो किसान था वो दोबारा आया, एंड सेड और कहा, I will, I will call my relatives to reap this field. और दोस्तों इस वर्ड को आप नोट कर लीजिए, R E A P, reap का मतलब होता है काटना। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? I will call my relatives, मतलब मैं अपने रिश्तेदारों को बुलाऊंगा। रिलेटिव्स मतलब होता है रिश्तेदार, तो मैं क्या मतलब हुआ कि मैं अपने रिश्तेदारों को बुलाऊंगा टू रीप दिस फील्ड, इस खेत को काटने के लिए। The baby larks were afraid. दोस्तों अफ्रेड एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है डरा हुआ होना, भयभीत होना। तो इसका क्या अर्थ हुआ? The baby larks were afraid, जो बेबी लार्क्स थे मतलब जो लार्क्स के जो बच्चे थे उस लार्क्स पक्षी के, वो वर अफ्रेड, वो डरे हुए थे। चलिए आगे देखिए। The baby larks were afraid again, मतलब कि जो बेबी लार्क्स थे, जो उसके बच्चे थे, वो दोबारा से डरे हुए थे। डोंट बी अफ्रेड, और दोस्तों ये जो अफ्रेड है आप इसे नोट कर लीजिए, जैसे मैंने आपको बताया ये एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है डरे हुए होना। डोंट बी अफ्रेड मतलब कि भय मत करो, या कह सकते हैं कि भयभीत मत हो, या कह सकते हैं मत डरो। सैड देयर मदर, उनकी माँ ने कहा। चलिए आगे देखिए। बट द नेक्स्ट डे, और नेक्स्ट का मतलब होता है अगले, बट द नेक्स्ट डे लेकिन अगले दिन, the farmer came, farmer came मतलब जो किसान था वो आया, देयर वहाँ पर, विद हिज लिटिल सन अपने छोटे बेटे के साथ, एंड सैड और कहा, क्या कहा?
I will reap this field tomorrow myself. Myself का मतलब होता है अपने आप। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? I I will reap this field tomorrow myself, मतलब मैं इस खेत को कल अपने आप काटूंगा। तो दोस्तों इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ यहाँ तक कि उसने जो माँ थी उन्होंने क्या किया, डोंट बी अफ्रेड मतलब भयभीत मत हो। और जो अगले दिन था, but the next day the farmer came, जो लेकिन अगले दिन किसान आया, वहाँ पर आया अपने छोटे बेटे के साथ और उसने क्या कहा, I will reap this field tomorrow myself, मतलब मैं कल इस खेत को काटूंगा अपने आप। चलिए आगे देखिए। नाउ अब, now is the time to go, क्या मतलब हुआ? Now is the time to go मतलब अब जाने का समय है। When a man says he will do the work himself he will certainly do it, क्या मतलब हुआ? When a man says, दोस्तों ये जो यहाँ से लेके यहाँ तक जो वाक्य है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है। और जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में कोई भी अफर्मेटिव का वाक्य बनाते हैं तो वहाँ पर सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या फिर फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। यदि आपका subject I, we, you, they या फिर प्लूरल होगा तो वहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाएगा। और यदि आपका सब्जेक्ट ही, she, it या फिर सिंगुलर नाउन होगा तो वहाँ पर वर्ब की फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया जाएगा। वर्ब की फिफ्थ फॉर्म से मतलब है कि वहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस को जोड़ा जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि जो हमारा सब्जेक्ट है अ मैन, ये एक सिंगुलर नाउन है और सिंगुलर नाउन के अकॉर्डिंगली यहाँ पर वर्ब की फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया गया है। एस ए वाई से मतलब कहना, और जब हम इसको फिफ्थ फॉर्म बनाएंगे तो यहाँ पर एस को जोड़ दिया जाएगा तो ये हो जाएगा सेज। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? व्हेन अ मैन सेज मतलब जब एक आदमी कहता है, he will do the work himself कि वह, he will do the work himself की, he will do the work himself कि वह काम को खुद करेगा, स्वयं करेगा। He will certainly do it, certainly मतलब ज़रूर, he will certainly do it मतलब वह उसे अवश्य ही करेगा। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ uh, कि जब एक आदमी ये कहता है कि वह उस काम, इस काम को खुद करेगा, he will certainly do it, वह उसे ज़रूर करेगा। सेड द मदर लार्क, किसने कहा ये? सेड द मदर लार्क मतलब ये जो मदर लार्क थी, ये जो पक्षी था, सेड द मदर लार्क, उसने ये बात कही। चलिए दोस्तों अब इस कहानी का जो मॉरल है वो भी हम एक बार देख लेते हैं। Don't be frightened of hollow threats. दोस्तों होलो का मतलब होता है खोखला, खोखले, और ये एडजेक्टिव है, और थ्रेट का मतलब होता है धमकी, और ये थ्रेट का प्लूरल नाउन है थ्रेट्स मतलब धमकियाँ। तो इस पूरी लाइन का, और फ्राइटेंड का मतलब होता है डर जाना, भयभीत हो जाना। तो इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ? Don't, don't be frightened of hollow threats मतलब कि खोखली धमकियों से मत घबराइए, मत डरिए।
तो दोस्तों ये आज एक आज की एक बहुत छोटी सी कहानी थी और मैं उम्मीद करता हूँ कहानी आपको अच्छी लगी होगी। उसके अलावा जैसा हमने इस स्टोरी में देखा कि जो व्यक्ति था, जो वो फार्मर था, वो उस सबसे पहले उसने सोचा कि वो जो खेत हैं उसको काटने में वो अपने पड़ोसियों की हेल्प लेगा। उसके बाद उसने सोचा रिलेटिव्स की, लेकिन जब उसने ये कहा कि वो इस काम को खुद करेगा तो जो लार्क पक्षी था उसे पता लग गया कि इस काम को ज़रूर करेगा, जिससे हमें पता चलता है कि जब हम किसी काम को स्वयं करने की ज़िम्मेदारी लेते हैं तो वास्तव में हम उस काम को कर ही लेते हैं। तो दोस्तों ये आज की एक बहुत छोटी सी कहानी थी। मैं उम्मीद करता हूँ कहानी आपको अच्छी लगी होगी। यदि मेरा पढ़ाने का प्रयास भी आपको अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आ, मेरी आपसे एक और रिक्वेस्ट है, यदि आज की कहानी में आपने कोई भी नया वर्ड या फिर ग्रामर के नए स्ट्रक्चर को सीखा हो तो कृपया करके कमेंट के माध्यम से उसे ज़रूर बताएं। सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.